मोदी जी खुद जवाब दें कि आपने अपने आप को पिछड़ी जाति कहा कौन से लिस्ट में? आप तो मोदी हो। सिंपल मोदी मीन्स जो पूर्णेश मोदी ने कहा कि हम मोदी समाज से हैं, हम गुजरात के वणिक समाज से हैं, सुपर अपर कास्ट है, ये ना घांची है, ना तेली है, ना किसी लिस्ट में है, ये मोदी है। पूर्णेश मोदी जी ने खुद स्वीकार किया कि हम गुजरात में मोदी जो है वो व्यापार करने वाली कम्युनिटी में है, उस सुपर रिच में जो माने जाते हैं उसमें वो लोग हैं, और यहां पर देश में लोगों को गुमराह करने की बात कर रहे हैं।
ગુજરાત કોંગ્રેસના અધ્યક્ષ શક્તિસિંહ ગોહિલ ફરી એકવાર પીએમ મોદીની જાતિને લઈને એક ચર્ચામાં આવ્યા છે અને એક નિવેદન આપ્યું છે. એમણે કહ્યું કે પીએમ નરેન્દ્ર મોદીની જાતિનો જે સવાલ છે એ હજુ ત્યાંનો ત્યાં જ છે. પીએમ એમ કહે છે કે હું પછાત વર્ગમાંથી આવું છું, ઓબીસીમાંથી આવું છું, પણ એ પ્રૂવ નથી કરી શકતા. જે ગેજેટ પણ બહાર પડ્યું હતું કે ભાઈ પીએમની જાતિની જે વાત હતી એ ઓગણીસો નવ્વાણુંમાં એમની જાતિનો સમાવેશ થઈ ગયો છે ઓબીસીમાં, પરંતુ એ ડોક્યુમેન્ટને પણ એ ખોટું ઠહેરાવે છે. એ કહે છે કે થોડા સમય પહેલાં પીએમ ડિગ્રી લઈને આવ્યા હતા અને ડિગ્રીમાં જે ફોન્ટ હતા એમાં પ્રોબ્લેમ હતી અને એના પછી આખું સર્વે થયું અને એના પછી પીએમએ કદી ડિગ્રી નથી બતાવી. એમ આ ડોક્યુમેન્ટ પણ ખોટું છે. પીએમ જે ઉલ્લુ બનાવી રહ્યા છે એ સાચું નથી. પીએમએ સ્પષ્ટતા કરવી પડશે કે ઓબીસીમાં આવે છે કે નહીં, કે કઈ જાતિમાં આવે છે. જો એ મોદી છે અને ઘાંચી છે તો એમને મોદી ઘાંચી કેમ નથી લગાવતા? આ બધા પ્રશ્નો ફરીથી શક્તિસિંહ ગોહિલે ઉપાડ્યા છે. આની પહેલાં પણ શક્તિસિંહ ગોહિલે બે હજાર ઓગણીસની ચૂંટણીમાં પણ આ પ્રશ્નો ઉપાડ્યા હતા અને રાહુલ ગાંધીએ હમણાં જે નિવેદન આપ્યું એના બાદ એ ખૂબ ટ્રોલ થયા હતા અને ત્યારબાદ ફરીથી પીએમની જાતિને લઈને આખો વિવાદ શરૂ થયો હતો. શક્તિસિંહ ગોહિલ શું કહી રહ્યા છે તે સાંભળીએ.
मेरे सवाल है, अब जिनकी फितरत बीजेपी में डॉक्यूमेंट टेम्पर करके करने वाले वो जवाब ना दे मुझे, मोदी जी खुद दें और कहे तो बहस करने के लिए मैं उनको एक प्लेटफॉर्म पे तैयार हूं। ये फेक डॉक्यूमेंट करते हैं, आपको पता है सबको कि जब डिग्री वाली बात आई तो एक बीजेपी के नेता ने ऐसी आपको दिखा दी कि डिग्री तो है, पर किसी ने फिर अच्छे जर्नलिस्ट ने जो मोडिया नहीं थे, डरे नहीं थे, उन्होंने एक एनालिसिस करके दिया कि भाई ये डिग्री जिस फॉन्ट्स में है वो फॉन्ट्स उस जमाने में थे नहीं, तो ये डिग्री उस फॉन्ट्स में कैसे बनी। उसके बाद ये दिखाना उन्होंने बंद कर दिया क्योंकि वो फेक डॉक्यूमेंट था। जैसे मैंने कहा कि ये डॉक्यूमेंट आप गूगल में डाल के देखो कि इस नंबर का डॉक्यूमेंट क्या खुलता है, कुछ और खुलेगा आपको। तो वो नहीं, मोदी जी खुद जवाब दें कि आपने अपने आप को पिछड़ी जाति कहा, कौन से लिस्ट में? आप तो मोदी हो। गुजरात में जो घांची होते हैं वो लिखते हैं मोदी घांची। गुजरात में तेली होते वो लिखते हैं मोदी तेली, अपने सरनेम में ही लिखते हैं मोदी घांची, मोदी तेली, मोढ घांची, मोढ वणिक। अगर नहीं है उसमें तो मोढ वणिक लगते हैं। Simple Modi means, simple Modi means जो पूर्णेश मोदी ने कहा कि हम मोदी समाज से हैं, हम गुजरात के वणिक समाज से हैं, सुपर अपर कास्ट है। और इन्होंने ये भी कहा उस ट्रस्ट के साथ साथ, मैं आपको ये भी बता देता हूं कि जब उन्होंने पूर्णेश मोदी जी ने कोर्ट के अंदर जब बोल रहे थे तो ये भी बोले कि किसी भी गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट में कहीं पर भी इसका जिक्र नहीं है, that Purnesh Modi has said. अगर इतना झूठ क्यों? अगर आप रियल में, आप सही में सबसे बड़े पिछड़ा हो, तो कहते हैं ना कोई ऐसी कास्ट है ही नहीं, पर उन्होंने कहा सबसे बड़ा ओबीसी मैं हूं। अब मैंने कहीं कोई सी नोटिफिकेशन में देखा नहीं कि कोई अलग से फिर सबसा बड़ा होता है। माने ये ना घांची है, ना तेली है, ना किसी लिस्ट में है, ये मोदी है। पूर्णेश मोदी जी ने खुद स्वीकार किया कि हम गुजरात में मोदी जो है वो व्यापार करने वाली कम्युनिटी में है, वो सुपर रिच में जो माने जाते हैं उसमें वो लोग हैं, और यहां पर देश में लोगों को गुमराह करने की बात कर रहे हैं। तब मेरे मोदी जी से कुछ सवाल है। पहला सवाल कि बंबई के उस मोदी समाज ने आपको जब सीएम बने और कहा कि फ्रॉम our Modi समाज, जो कि बड़े व्यापारी और सुपर रिच है, उनमें से पहला मुख्यमंत्री बना है, उसके मैगजीन में आपके इश्तिहार और फोटो छपे, आपने क्यों नहीं कहा उस वक्त कि भूल जाओ भैया, मैं तो पिछड़ा हूं, मैं घांची हूं, मैं तेली हूं, मैं ओबीसी हूं, कुछ नहीं कहा। अगर आप घांची थे तो आपकी सरनेम के पीछे मोदी घांची आना चाहिए। अगर आप तेली हो तो गुजरात में सब लिखते हैं मोदी घांची लिखते हैं, मोढ घांची लिखते हैं, मोढ तेली लिखते हैं। सिंपल मोदी में व्यापारी कम्युनिटी जो पूर्णेश मोदी ने कहा वो, तो आप इसका खुलासा करें। मेरा दूसरा प्रश्न है अगर आप कहते हो कि आपके चट्टे बट्टे कहते हैं, वो तो मुख्यमंत्री बने उससे पहले इन तीन जातियों की अंदर आ गए थे सब, तो ये डॉक्यूमेंट आपके मुख्यमंत्री बनने के बाद फर्स्ट जनवरी 2002 में क्यों निकला? और इसमें कहीं पर भी मोदी नहीं है, कहीं पर मोदी नहीं है, तो इस नोटिफिकेशन भी आपको कैसे लागू होता है, आप बताइए। थर्ड, पूर्णेश मोदी सूरत कोर्ट में केस दर्ज करते हैं और वो कहते हैं कि गुजरात में मैं मोदी समाज से हूं और हमारे मोदी समाज ट्रस्ट में हम घांची, तेली, इसमें से किसी को नहीं मेंबर बनाते हैं। इससे ज्यादा और प्रूफ क्या चाहिए आपको? इसका मतलब साफ हुआ कि आप उन जातियों में हो ही नहीं जिसका नोटिफिकेशन में जिक्र है। चौथा मेरा सवाल है कि अगर आप पिछड़ी जाति से हो तो आप गोलवलकर जी की वो सोच का विरोध क्यों नहीं करते हो? आरएसएस के गुरु गोलवलकर जी ने कहा था, even recognizing SCs और STs thinking it is a bridge to jealous and conflict. He said reservation for SCs and STs would make them slaves with the lure of money. उसके बाद मोहन भागवत जी ने भी एक स्टेटमेंट किया था, फिर वो यू टर्न कर गए थे। मैं मोदी जी को कहता हूं कि आप गोलवलकर जी की ये बात जो थी कि एससी एसटी को रिजर्वेशन नहीं देना चाहिए, इससे एक जलसी पैदा होगी, उससे सहमत हो या नहीं? 1978 में कर्पूरी ठाकुर जी जब 26% का रिजर्वेशन लाए, तब जनसंघ ने कर्पूरी ठाकुर जी का और इन रिजर्वेशन का विरोध किया था। आप उस विचारधारा से आपका आज मत क्या है? माय अनदर क्वेश्चन, 1981 में श्री माधव सिंह सोलंकी गुजरात के मुख्यमंत्री थे और 21% रिजर्वेशन आया ओबीसी का। उस वक्त पे एबीपी और बीजेपी ने एजिटेशन किया था, विरोध किया था, जेल में भी गए थे। तो आप इसमें सहमत हो या नहीं? और आखिरी सवाल, आप भी उसमें शामिल थे मोदी जी, जब मंडल और कमंडल की लड़ाई हुई, देश में ओबीसी के आरक्षण की बात का अगर विरोध किसी ने किया तो मंडल का विरोध करने वाला कमंडल यानी कि भारतीय जनता पार्टी थी। इसको आप क्यों भूल रहे हो? तो राहुल गांधी जी ने जो कहा वो सरासर सही है कि ना ये घांची है, ना तेली, ना पिछड़ी जाति से है।
ना इसकी सरनेम में कहीं पर मो, मोदी के बाद कुछ नहीं है। और पूर्णेश मोदी ने राहुल जी के खिलाफ किए केस में एक क्रिस्टल क्लियर हो गया है कि मोदी सिर्फ लिखा, इसका मतलब वो व्यापारी है, सुपर अपर कास्ट है और इससे पिछड़ों से कोई लेना देना नहीं है। इवन अपने ट्रस्ट में।